हेलो एवरीवन, आज का हमारा प्रथम पाठ Samvidhan kyu or kaise, इसमें bahuvikalpi prashn कर रहे हैं। पहला प्रश्न है कि भारतीय संविधान कब लागू हुआ या भारत में गणराज्य की स्थापना कब हुई। इसमें हमें चार ऑप्शन मिल रहे हैं। पहला ऑप्शन है कि 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को, दूसरा ऑप्शन है 26 जनवरी 1950 ईस्वी को, तीसरा है 30 अक्टूबर 1950 को या 2 नवंबर 1950 ईस्वी को। तो इसमें हमारा सही जवाब है 26 जनवरी 1950 ईस्वी को। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताते जाइए कि आपको कौन से प्रश्न सही आते हैं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ जाता है कि भारतीय संविधान का स्वरूप है, यानी कि भारतीय संविधान किस स्वरूप में बना हुआ है। तो पहला ऑप्शन है संघात्मक, दूसरा है एकात्मक, तीसरा है अर्धसंघात्मक, चौथा है एकात्मक व संघात्मक दोनों। तो इसमें हमारा सही जवाब है एकात्मक व संघात्मक दोनों तरीकों से हमारे संविधान का निर्माण किया गया है, यानी कि भारतीय संविधान को बनाया गया है। हमारा तीसरा प्रश्न आ जाता है कि भारतीय संविधान का निर्माण किसने किया। इसमें संविधान सभा, doctor B R Ambedkar, C Gopalachari और पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो यहाँ पर संविधान सभा हमारा सही जवाब है, ऑप्शन के। क्वेश्चन आ रहा है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब आयोजित की गई। इसमें हमारे सामने क ऑप्शन है 9 दिसंबर 1946 को, ख ऑप्शन है 7 दिसंबर 1947 को, ग ऑप्शन है 14 अगस्त 1947 को या 15 अगस्त 1947 को। इस इनमें से सब में से सही जवाब है क ऑप्शन 9 दिसंबर 1946 को। प्रश्न है कि भारत विभाजन के परिणाम स्वरूप संविधान सभा के सदस्यों की संख्या घटकर कितनी रह गई। तो यहाँ पर चार हमारे सामने ऑप्शन आएंगे, 260, दूसरा ऑप्शन है 271, तीसरा है 299, चौथा है 265 और इनमें सब में से सही जवाब है ऑप्शन ग 299। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ जाता है कि संविधान सभा में अनुसूचित वर्ग के कितने सदस्य थे। इसमें हमारा ऑप्शन है 34, बी ऑप्शन है 36, ग ऑप्शन है 26 और घ ऑप्शन है 42। तो हमारा सही जवाब है कि संविधान सभा में अनुसूचित वर्ग के सदस्य थे 26। प्रश्न आ रहा है कि संविधान सभा में किस राजनीतिक दल का वर्चस्व था। के ऑप्शन है मुस्लिम लीग, दूसरा ऑप्शन है हिंदू महासभा, तीसरा ऑप्शन है कांग्रेस, चौथा ऑप्शन है जनसंघ। तो इसमें हमारा सही जवाब है कांग्रेस, यानी ग ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है।
प्रश्न आ रहा है कि संविधान के विषयों पर विचार विमर्श हेतु कितनी समितियों का गठन किया गया? तो यहाँ पर ऑप्शन है, क ऑप्शन है सात, ख ऑप्शन है छः, ग ऑप्शन है आठ, घ ऑप्शन है दस। इनमें से हमें एक सही जवाब देना है। तो इनमें ऑप्शन ग जो है वो आठ सही जवाब है। आठ समितियों का गठन किया गया संविधान के विषयों पर विचार विमर्श करने हेतु। हम एक लाइनर्स क्वेश्चन जो हैं उनके पे पर भी कुछ चर्चा कर रहे हैं। इनमें से भी कई सारे आपके bahuvikalpi prashn आ जाते हैं। तो सबसे पहला हमारा प्रश्न है, संविधान की एक सरल परिभाषा लिखिए। तो संविधान की सरल परिभाषा किस प्रकार से लिखेंगे? संविधान कुछ ऐसे बुनियादी सिद्धांतों का समूह है जिसके आधार पर राज्य का निर्माण किया जाता है और उसका शासन चलाया जाता है। यानी कुछ सिद्धांतों का ये समूह होता है जिसके आधार पर हमारा राज्य चलाया जाता है और उसका निर्माण किया जाता है। हमारी स्टेट्स जो हैं वो चलाई जाती हैं, उनका शासन चलाया जाता है। दूसरा हमारा प्रश्न है कि भारतीय संविधान का निर्माण किसके द्वारा हुआ? भारतीय संविधान का निर्माण संविधान सभा के द्वारा किया गया था। इसमें कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो बी आर अंबेडकर जो लिख देते हैं वो सही नहीं है। यहाँ पर संविधान सभा के द्वारा किया गया था संविधान का निर्माण। प्रश्न तीसरा आ जाता है कि भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ था? भारतीय संविधान सभा का गठन 1946 में किया गया था। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि संविधान सभा के अध्यक्ष का नाम लिखिए। तो उस समय पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट हमारा प्रश्न आ जाता है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रारूप समिति जो थी उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। भारतीय संविधान कितने समय में तैयार हुआ था? तो यह दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन की अवधि में बनकर के तैयार हो गया था। प्रश्न आ रहा है हमारे स्क्रीन पर, भारत के संविधान में कितने अनुच्छेद, अनुसूचियां और परिशिष्ट हैं? तो इसका उत्तर ऐसा है कि भारतीय संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, बारह अनुसूचियां और नौ परिशिष्ट हैं। हमारा प्रश्न है कि भारतीय संविधान के दो प्रमुख स्रोत क्या हैं? भारतीय संविधान के दो प्रमुख स्रोत इस प्रकार से, भारतीय संविधान के जो स्रोत हैं वो है अमेरिका का संविधान और ऑस्ट्रेलिया का संविधान। इन दोनों से लेकर के हमारे संविधान का निर्माण किया। भारतीय संविधान की दो प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो इसमें पहली विशेषता है कि भारतीय संविधान विश्व का सबसे विस्तृत और लिखित संविधान है। सबसे विस्तृत यानी सबसे विस्तार से फैला हुआ और लिखित में है ये संविधान। दूसरी इसकी क्या विशेषता है? संविधान में स्वतंत्र न्यायपालिका का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि भारतीय संविधान के दो संघात्मक तत्व लिखिए। तो भारतीय संविधान के दो तत्व हैं, संविधान को सर्वोच्चता प्रदान की गई है और दूसरा केंद्र तथा राज्य सरकारों के बीच अधिकारों तथा कार्यों को स्पष्ट रूप से विभाजित किया गया है, यानी कि केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में जो भी राइट्स हैं और उनके कर्तव्य हैं उनको बिल्कुल क्लियरली विभाजित किया गया है कि कौन सा कार्य केंद्र करेगा और कौन सा कार्य राज्य सरकार करेगी। साथ ही पहली जो विशेषता है वो ये है कि संविधान ही सर्वोच्च है, संविधान की हर बात मान्य है दोनों के बीच में, केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में जो भी निर्णय होगा तब। नेक्स्ट वन लाइनर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के दो एकात्मक तत्व लिखिए। तो वो है संविधान में एक ही नागरिकता का प्रावधान किया गया है, दूसरा संविधान द्वारा एक ही न्याय व्यवस्था की स्थापना की गई है। एक ही न्याय व्यवस्था की स्थापना क्या होती है कि सभी मनुष्य जितने भी यहाँ के नागरिक हैं उनके लिए एक ही प्रकार की न्याय प्रणाली है, सभी पर समान रूप से वह लागू है।